तो चलिए सबसे पहले बात करेंगे राम मंदिर पर सुप्रीम सुनवाई की। अयोध्या विवाद मामले को लेकर आज सुप्रीम कोर्ट रोजाना सुनवाई शुरू करने पर फैसला सुनाएगा। गुरुवार को कोर्ट को मध्यस्थता पैनल की सीलबंद रिपोर्ट मिल गई है और इसी के आधार पर अदालत को तय करना है कि अयोध्या विवाद का मामला बातचीत के जरिए हल हो सकता है या सामान्य अदालती कार्रवाई के बाद इस पर फैसला लिया जाएगा। हल हो सकता है या सामान्य अदालती कार्रवाई के बाद इस पर फैसला लिया जाएगा। मध्यस्थता के दौरान ही हिंदू पक्षकार गोपाल Singh विशारद ने इस प्रक्रिया पर रोक की मांग कर मामले को रोजाना सुनवाई की मांग की है। उनका मानना है कि मध्यस्थता से कुछ खास फायदा नहीं हो रहा है, ऐसे में मामले की रोजाना सुनवाई होनी चाहिए। सीलबंद लिफाफे में अगर मध्यस्थता पैनल ने भी हाथ खड़े कर दिए होंगे तब chief justice of India Ranjan Gogoi की अध्यक्षता में 5 जजों की संवैधानिक पीठ सुनवाई करेगा। विशाल हमारे साथ, हमारे सहयोगी अयोध्या से और ज्यादा जानकारी के साथ जुड़ गए। विशाल, अयोध्या के साथ साथ पूरे देश की नजरें भी आज के सुनवाई पर टिकी होंगी। क्या इस मामले की रोजाना सुनवाई होगी या जो मध्यस्थता पैनल ने जो स्टेटस रिपोर्ट सौंपी है उससे कुछ निकलकर सामने आया है? ये तस्वीर साफ हो जाएगी आज।
देखिए, बिल्कुल आज बहुत कुछ जो है सुप्रीम कोर्ट जो है तय कर देगा। आज ये तस्वीर क्लियर हो जाएगी कि डे बाय डे हियरिंग होनी है या मध्यस्थता कमेटी की जो रिपोर्ट है उसके आधार पर अगर कोर्ट संतुष्ट होता है तो आगे मध्यस्थता कमेटी अपना काम करेगी। इन सब चीज़ों को लेकर आज सुप्रीम कोर्ट सुनवाई करेगा। हम थोड़ा सा पहले बात कर लेते हैं मुस्लिम पक्षकार इकबाल अंसारी से। ये बताइए कि आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई है, बहुत अहम सुनवाई है, किस नज़र से देख रहे हैं आप?
देखिए, जो है रिपोर्ट पैनल ने आज जो है पेश जो है कल किया है, उसके हिसाब से जो है कोर्ट फैसला देगा। कोर्ट आज फैसला करे अभी करे, हम तो यही चाहते हैं कि कोर्ट इसका फैसला दे, क्योंकि lower court, high court, supreme court तक ये मामला पहुंच गया। कोर्ट ने ही पैनल बनाया था, पैनल ने पक्षकारों को बुलाया है, बुद्धिजीवियों को बुलाया, वकीलों को बुलाया है, बातचीत हो चुकी है, गवाह सबूत सब पेश किए जा चुके हैं। हम फैसला चाहते हैं, हम देरी नहीं चाहते। हम ये चाहते हैं कि हिंदुस्तान से जो है ये बाबरी मस्जिद और राम जन्मभूमि की राजनीति खत्म हो, क्योंकि लोग इसको राजनीति में घुमाते रहे, पूरा हिंदुस्तान घुमाते रहे। आज जो है हिंदू और मुसलमानों में नफरत पैदा होती रही, देश का इससे नुकसान भी होता रहा। हम ये चाहते हैं कि हमारा देश तरक्की करे। अगर हिंदू मुसलमान दोनों मिल के रहेंगे, ये मजहबी लड़ाई लोग लड़वाते हैं, देश की नुकसान करने के लिए लोग इसको चलाते हैं। हम ये मुहिम चलाना नहीं चाहते, हम ये चाहते हैं कि इसका कोर्ट इसका फैसला करे।
देखिए, एक चीज़ बहुत खास है कि आज जो है वो सुप्रीम कोर्ट ये भी तय करेगा कि ये जो पूरा मामला है, ये मध्यस्थता कमेटी की जो रिपोर्ट है उसे संतुष्ट होकर क्या उसे आगे काम करना है या डे बाय डे हियरिंग करनी है। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में जो 5 जो जजों की जो पीठ होगी वो इस पूरे मामले को लेकर जो है आगे सुनवाई करेगी कि नहीं करेगी, इस बात को लेकर भी आज चर्चा होगी।
लेकिन इकबाल अंसारी जी से पूछे, क्योंकि वो भी बाबरी मस्जिद के पक्षकार हैं, जो मध्यस्थता कमेटी बनाई गई, क्या उन्हें उम्मीद लग रहा है कि उससे कुछ ना कुछ रास्ता निकलेगा या वाकई में कोर्ट को ही सुनवाई करनी पड़ेगी और रोजाना सुनवाई की ही जरूरत है इस मामले में?
जी देखिए, बिल्कुल हम इकबाल अंसारी जी से यही जरूर पूछना चाहेंगे। ये बताइए कि जिस तरह से मदरसा कमेटी बनाई गई थी, बहुत जोर शोर से बनाई गई थी, शुरू में इसका विरोध भी हुआ था कि श्री श्री रविशंकर क्यों, क्योंकि वो अयोध्या के नहीं हैं, जो रिटायर्ड जस्टिस थे उनका भी नाम को लेकर विरोध हुआ था। आपको क्या लगता है कि मदरसा कमेटी की जो रिपोर्ट होगी उससे आप संतुष्ट होंगे? जो मदरसा कर रही है टीम वो संतुष्ट है उससे?
देखिए, हम तो संतुष्ट जो है कमेटी से, मध्यस्थता कमेटी से भी हैं और सुप्रीम कोर्ट से हैं, क्योंकि कोर्ट सबूतों के आधार पर चलता है। क्योंकि शुरू में अयोध्या में रविशंकर का अयोध्या के लोगों ने उनका विरोध किया, हम तो विरोध करते नहीं, हम तो चाहते हैं, हम कोर्ट का भी सम्मान करते हैं, पैनल का भी सम्मान करते हैं। हम ये चाहते हैं कि ये मसला राजनीति से हटाया जाए और इसको जब ये मसला तय होगा तो पूरी दुनिया खुशहाल होगी, क्योंकि इसके लिए हिंदू और मुसलमानों में मतभेद पैदा होती है। हम उस देश के नागरिक हैं कि जहां हिंदुस्तान सोने की चिड़िया कहा जाता है। हम ये चाहते हैं कि देश में सुप्रीम कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट इसका फैसला दे। हमें किसी का विरोध नहीं करता, हम फैसला चाहते हैं, चाहे आज हो चाहे कल हो। हम कोर्ट
गोपाल विरासत कहते हैं कि इस पूरे मामले में डे बाई डे हियरिंग हो, मदरसा कमेटी बहुत अच्छा काम नहीं कर रही है।
देखिए, जो कुछ भी कह रहे हैं ठीक कह रहे हैं। हम यही चाहते हैं कि कोर्ट का कोई विरोध ना करे, ना सुप्रीम कोर्ट का विरोध करे, ना पैनल का विरोध करे। फैसला होना चाहिए, सबूतों के आधार पर होना चाहिए।
आज क्या चाह रहे हैं कि डे बाय डे हियरिंग हो या मदरसा कमेटी की जो रिपोर्ट है उसके आधार पर फैसला हो?
देखिए, सुप्रीम कोर्ट स्वतंत्र है, हम उसके ऊपर कोई दबाव नहीं चाहते जो है बनाना। हम ये चाहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट आज करे या कल करे, करना सुप्रीम कोर्ट को है, क्योंकि पैनल ने अपनी रिपोर्ट दे दिया है, कोर्ट को फैसला करना।
नहीं, क्या मध्यस्थता से बिल्कुल उम्मीद छोड़ चुके हैं?
ये एक बहुत खास बात है कि मुस्लिम पक्षकार इनका कहना है।
क्या कोई रास्ता नहीं बन रहा है? इकबाल अंसारी जी पूछिएगा जरा।
जी बिल्कुल, देखिए मैं पूछ लेता हूँ सीधे अंसारी जी से, क्या मदरसा का जो पैनल है उससे कुछ रास्ता निकलता हुआ दिखाई पड़ रहा है? क्योंकि आप लोग भी गए, गवाही हुई, बाकायदा सबूत पेश किए गए, आपके पक्ष के भी तमाम लोग गए, आप चूँकि मुस्लिम पक्षकार हैं, तो ऐसे में ये बताइए कि कोई रास्ता नहीं निकल रहा है कि कोर्ट को अब ये कहना पड़ेगा कि नहीं मदरसा कमेटी जो है नहीं करेगी, अब डे बाय डे हियरिंग होगी, अगर ऐसा होता है तो?
देखिए, मदरसा कमेटी जो है ये पुरानी जो है पंचायत बहुत पुरानी चीज़ है, सदियों से चलता रहा। पहले पंचायतों से बड़े बड़े फैसले होते थे। अगर कोर्ट ने पैनल बनाया है तो हम पैनल की बात मानने के लिए तैयार हैं। हम ये चाहते हैं कि ये पुरानी हमारी परंपराएं हैं कि लोग पहले प्रधान फैसला करते थे, चौधरी फैसला करते थे, इसी को देख करके पैनल बनाया गया था। पैनल अपना अगर काम कर रहा है, अगर वो फाइनल फैसला करता है तो हम मानेंगे।
नहीं, मतलब अभी तक अगर मदरसा कमेटी जो ने जो बुलाया था, बातचीत की थी, उससे संतुष्ट हैं आप?
हम बिल्कुल संतुष्ट हैं। हम तो चाहते हैं उसमें जो है रविशंकर थे, खलीफुल्ला साहब थे, पांचू राम थे, ये सब जज हैं, बुद्धिजीवी हैं, पढ़े लिखे लोग हैं। ये तो है नहीं कि जज नहीं है। ये काम चाहे सुप्रीम कोर्ट का काम हो चाहे पैनल का, हम दोनों को एक ही मानते हैं। फैसला होना चाहिए।
तो हिंदू पक्ष क्यों इसको मना कर रहा है?
हम भाई कोई तांत्रिक तो है नहीं कि हिंदू पक्ष जो है क्यों मना कर रहा है, क्यों उनको अच्छा नहीं लग रहा है। जो लोग राजनीति करते हैं उनको बुरा लगता है,
जो लोग राजनीति कर रहे हैं उनको ये बुरा लग रहा है।
बिल्कुल बुरा लगता है। हम साफ लफ्जों में कहना चाहता हूँ कि जिन लोगों को जो है, जिनको राजनीति करना है, उनको पैनल का भी जो है विरोध है और कोर्ट का भी विरोध है। हम ये सच्चा चाहते हैं कि कोर्ट सबूतों के आधार पर चलता है, कोर्ट अपना फैसला दे।
तो ये देखिए, इकबाल अंसारी साफ तौर पे कहना है कि कोर्ट फैसला दे और अब फैसले की घड़ी जो है वो आ जानी चाहिए।
लेकिन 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 इकबाल अंसारी जी से यह भी पूछिए, क्योंकि जो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने जो फैसला दिया था वो भी तो सबूतों के आधार पर दिया था।
इनका मानना है कि अब जल्द से जल्द जो है सुप्रीम कोर्ट फैसला दे। जी
अगर वो वैसा ही फैसला सुप्रीम कोर्ट रखता है और उसे ही आधार मानता है तो उस पर क्या प्रतिक्रिया इकबाल अंसारी जी की?
हाँ देखिए, बिल्कुल निश्चित तौर पर ये एक बड़ा सवाल भी है। जिस तरह से इलाहाबाद हाईकोर्ट की Lucknow बेंच ने फैसला दिया था, तीनों पक्षों को एक एक जो है टुकड़ा दे दिया ज़मीन का। ऐसे में उस फैसले के खिलाफ जो है बाकायदा सुप्रीम कोर्ट में PIL दाखिल हुई, उसके बाद ये मामला चलने लगा। तो ये आप मानते हैं कि अगर ऐसा कुछ हुआ तो फिर क्या करेंगे, क्योंकि आखिरी जो रास्ता है वो तो सर्वोच्च न्यायालय का था, वो आप लोगों ने अख्तियार कर लिया है।
देखिए, सुप्रीम कोर्ट को जो है ले जाने वाले निर्मोही अखाड़ा के लोग हैं। हम तो ये चाहते हैं कि इस मसले को खत्म किया जाए, क्योंकि देश में इससे जो है हिंदू और मुसलमानों में एक नफरत पैदा होती है। हम फैसला चाहते हैं, कोर्ट फैसला दे, आज दे अभी दे, क्योंकि जब इसका फैसला हो जाएगा तो इस देश से हिंदू और मुसलमानों की एक राजनीति खत्म हो जाएगी, देश तरक्की करेगा और देश चलेगा। हिंदू मुसलमानों की ये नफरत की बीज जो बोई जा रही है, ये नेता, चाहे वो नेता हो चाहे गिरस्थ हो, राजनीति करने वाले तो दुकानें ये बंद।
चलिए, इकबाल अंसारी जी ये चाहते हैं कि यह फैसला जल्द से जल्द हो, क्योंकि ये मुद्दा है और सियासी मसला हमेशा उठता रहता है। शुक्रिया विशाल तमाम जानकारी के लिए। आप।